राजस्थान हमें लोकर डाउन के दोरान किन-किन चीजों पर रहेंगी बंदिशें, शादियों के लिए क्या है गाइडलाइन्स, जाने यहाँ राजस्थान हमें अब 10 माई के सुबह 5 बजे से 24 माई की शाम 5 बजे तक सख्त लोकर डाउन लागू रहेगा वहीं 31 माई तक शादियों पर पूरी तरह से पाबंदी रहेगी शादियों को लेकर अशोक गहलोत अशोक जैलत सरकार ने कई गाइडलाइन्स जारी की है बता दे की राजस्थान हमें 10 से संपूर्ण लोकर डाउन है लेकिन इसकी शुरुआत कल यानी शुकरवार से ही हो जाएगी औल सुरी देश राजस्थान लोक डाउन के दोरान किन-किन चीजों पर रहेंगी बंदिशें शादियों के लिए क्या है गाइडलाइन्स जाने यहां राज्य में पहले से ही वीकेंड लोक डाउन वीकेंड लोक डाउन इन राजस्थान लागू है राजस्थान हमें शुकरवार शाम 6 बजे से लेकर सुमवार सुबह 5 बजे तक वीकेंड लोक डाउन रहेगा इसके तहित बाजार पूरी तरह बंद रहेंगे और सुमवार सुबह यानी 10 माई से सरकार ने संपूर्ण लोकडाउन लगाने की घोशना कर दी है Also read lockdown in Rajasthan राजस्थान में 10-24 माई तक संपूर्ण लोकडाउन, शादियों पर 31 माई तक पाबंदी राज्य में 10 माई के सुबह 5 बजे से 24 माई की प्राते 5 बजे तक लोकडाउन रहेगा राज्य में विवा समारो 31 माई 2021 के बाद ही आयोजित किये जाएं विवाव से संबंधित किसी भी प्रकार के समारो, डीजे, बाराते एवर्म निकासी तथा प्रीत भोजादी की अनुमती 31 माई तक नहीं होगी विवाव घर पर ही अथ्वा कोड मैरेज के रूप में ही करने की अनुमती होगी जिसमें केबल 11 व्यक्ती ही अनुमत होंगे विवाव में बैंट बाजे, हलवाई, टैंट या इस प्रकार के अन्य किसी भी व्यक्ती के सम्मिलित होने की अनुमती नहीं होगी शादी के लिए Tent House एवं हलवाई से संबंधित किसी भी प्रकार के समान की Home Delivery भी नहीं की जा सकेगी Marriage Garden, Marriage Hall एवं होटेल परिसर शादी समारों के लिए बंद रहेंगे विवाव स्थल मालिकों, Tent व्यविसाईयों, केटरिंग संचालकों और बैंड बाजावाद को आधिका Advance Booking राशी आयोजन करता को लोटानी होगी या बाद में आयोजन करने पर समायोजित करनी होगी किसी भी प्रकार के सामुहिक भोज की अनुमती नहीं होगी ग्रामीं चित्रों के संकर मेत होने के मामले सामने आये हैं, इसे देखत हुए मनरेगा के कारेश थगित रहेंगे इस संबन्ध में ग्रामीन विकास विभाग विस्तृत दिशा निरेश जारी करेगा सभी प्रकार के दार में क्सथल बंद रहेंगे आमजन से अपील है कि पूजा अर्चना, इबादत, प्राथना घर पर रह कर ही करें अस्पताल में भारती कोविड पॉजिटिव रोगी की देखभाल के लिए अटेंडेंट के संबंद में चिकित्सा विभाग अलग से गाइडलाइन जारी करेगा मेडीकल सेवाओं के अत्रिक्त सभी प्रकार के नेजी एवं सरकारी परिवहन के साधन जैसे बस, जीप आधी पूरी तरह बंद रहेंगे बारात के आवागमन के लिए बस, आटो, टेंपो, ट्रेक्टर, जीप आधी की अनुमती नहीं होगी अंतराजी एवं राज्य के भीतर माल का परिवहन करने वाले भारी वाहनों का आवागमन, माल की लोडिंग एवं अनलोडिंग तता इस कारे के लिए नेवजित व्यक्ती अनुमत होंगे राज्य में मेडिकल, अने इमर्जेंसी एवं मनमत श्रेणियों को छोड़कर एक जिले से दूसरे जिले, एक शहर से दूसरे शहर, शहर से गाऊ, गाऊ से शहर और एक गाऊ से दूसरे गाऊ में सभी प्रकार के आवागमन पर पूर्ण प्रतिबंद रहेगा राज्ये के बाहर से आने वाले यात्रिया को 72 घंटे के भीतर करवाई गई RT-PCR नेगेटेव जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करना अनिवारे होगा शमिकों के पलायन को रोकने के लिए उद्ध्योगों एवाद निर्मान से संबंदित सभी इहकाईों में कारे करने की अनुमती होगी शमिका को आवागा मन में असुविधा नहीं हो इसके लिए इन इकाईों द्वारा पहचान पत्र जारी किया जाएगा उद्यो गेवं निर्मान ही काई द्वारा शमिकों के आवागमन के लिए विशेश बस का संचालन अनुमत होगा इन संस्थानों को शमिकों के पास के लिए अधिकरित्व्यक्ति के हस्ताक्षर एवां विवरंट तथा विशेश बस के नंबर एवां वाहन चालक का नाम जिला का लेक्टर कार्यालय में प्रस्तुत करने होंगे निर्मान सामगरी से संबंदे तो दुकाने नहीं खुल सकेंगी माल के आवागमन के लिए दी गई छूट के अनुसार दूर्भाश अत्वा इलेक्टोनिक माद्ध्यम से ओर्डर मिलने पर सामगरी की आपूर्ती की जा सकेगी शेश व्यावसाइक गतविध्यां 30 अप्रेल 2021 को जारी महामारी रेड अलर जन्वरी अनुशासन पकवाडे की गाइडलाइन के अनुसार अनुमत रहेंगी जिला कलेक्टर एवान पुलिस कमेशनर द्वारा कंटीनमेंट जॉन में स्थानिय आवशक्ता के अनुसार और भी सख्त प्रतिबंध लगा